ये बजेट अर्थ ववस्ता को मजबूती देने के साथ ही सामान्य मानवी के लिए अनेक नए अवसर बनाएगा। ये बजेट more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई संभावनाओं से भरा हुआ है। और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है green jobs का। ये बजेट तत्कालिन आवशक्ताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिस्तित करता है। ये पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर शेत्र में स्वागत हुआ है। सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है। उसने जन्ता जन्रारदन की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है। जीवन के हर खेत्र में आधुनिकता आये। टेक्नोलोजी आये। जैसे किसान ड्रॉन हो, बंदे भारा ट्रेन हो, डिजिटल करेंसी हो, बैंकिंग के खेत्र में डिजिटल युनिट्स हो, फाइविसीज सर्विसीज का रोल आउट हो, नेशनल हेल्थ के लिए डिजिटल इकोसिस्टिम हो, इनका लाब, हमारे युवा, हमारे मध्यमवर्ग, गरीब, दलीद, पिछडे, ये समी वर्गों को मिलेगा। इस बजिट का एक महत्वपुन पहलू है, गरीब का कल्यान। हर गरीब के पास पकता घर हो, नल से जलाता हो, उसके पास साउचाले हो, गैस की सुविदा हो, इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है। इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है। जो भारत के पहड़ी क्षेत्र हैं, हिमालय का पुरा पट्टा, जहां जीवन आसान बने, वहां से पलायन ना हो, इसे ध्यान में रखते हुए भी नई गोशना की गई है। हिमाचल, उत्राखन, जम्मु किश्मीर, नौर्थ इस्ट, ऐसे एक छेत्रों के लिए पहली बार देश में परवत माला योजना शुरू की जा रही है। ये योजना पहड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आधुनिक ववस्ता का निर्मान करेगी। और इससे हमारे देश के जो सीमावरती गाव है, बौर्डर के गाव है, जिसका वाइबरन्ट होना जरूरी है, जो देश की सिकुरिटी के लिए भी आवश्रक्ता है, उसको भी बहुत बड़ी ताकत मिलेगी। भारत के कोटी कोटी जनों की आस्ता, मा गंगा की सफाई के साथ साथ, किसानों के कल्यान के लिए एक महत्वपुर्ण कदम उठाया गया है। उत्तराखन, उत्तरप्रदेश, जारखन, बिहार, पस्चिममगाल इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को प्रोच्छान दिया जाएगा। इस से मा गंगा की सफाई का जो अभियान है, उसमें मा गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी। बजेट के प्रावधाम या सुनिस्चित करने वाले हैं कि क्रशी लाबप्रद हो, इसमें नए अवसर हो, नए एग्रिकल्चर स्टार्ट अप्स को प्रोचान देने के लिए विशेश फंड हो, या फिर फूर्ड प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज, इससे किस किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी, MSP खरीद के माध्यम से, किसानों के खाते में सवा दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं, कोरोना काल में MSM यानि हमारे छोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश्टे लगातार अनेक निर्णे लिये थे, अनेक प्रकार की मदद पहुचाई थी, इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वृद्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है, डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68% डोमेस्टीक इंडिस्टी को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा, ये आत्मन दिर्भात्रा की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है, साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थिववस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए आउसर भी बनेंगे, मैं वित्नमंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ.